हेलो फ्यूचर डॉक्टर्स, मैं हूं अविनाश और एक इंपॉर्टेंट अपडेट के साथ आ गया हूं चैनल पे। इंपॉर्टेंट अपडेट ये है कि यार अगर हम एम कर रहे हैं कर्नाटका में इंस्टीट्यूशंस और हम आउटसाइड कर्नाटका के हैं तो हमें वहां पे सीईटी रजिस्ट्रेशन करना जरूरी है। लेकिन काफी सारे स्टूडेंट से मिस आउट हो गया था, तो एक एक बार डेट वापस ओपन हो रही है तो उसके बारे में हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। लेकिन काफी सारे स्टूडेंट्स को ये पता ही नहीं है कि कर्नाटका सीईटी होता क्या है। तो कर्नाटका सीईटी एक एग्जामिनेशन होता है जिसके बेसिस पे आप कर्नाटका के कॉलेज में एडमिशन लेते हो। बट अब एक क्वेश्चन ये आता है कि मुझे, मैं मेडिकल का स्टूडेंट हूं, मुझे इस एग्जाम, इस पर्टिकुलर एग्जामिनेशन के लिए रजिस्टर क्यों करना है? क्योंकि देखो, अगर जो ऑल इंडिया, ऑल इंडिया कोटे से जो सीट्स मिलती है, जैसे कि जो गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेजेस हैं, वो तो आपको नीट की काउंसलिंग के थ्रू मिलेगी। लेकिन जो प्राइवेट इंस्टीट्यूशन होते हैं उसके लिए आपको यहाँ पे मैंडेटरी रजिस्ट्रेशन करना है, जो कि इनका ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन आया है। मैं आपको बता देता हूँ वो क्या बोलना चाह रहे हैं एग्जैक्टली। तो आप देख रहे हो यहाँ पे उन्होंने नोट, नोट भी लिखाया है कि for admission to medical, dental, architect, Ayurveda, Unani, homeopathic और जो सारे कोर्सेज हैं, candidate should also mandatorily register themselves for CET 24। तो यहाँ पे हमें इस पर्टिकुलर एग्जामिनेशन के रजिस्टर करना पड़ेगा। एग्जाम हमारा नीट का ही होगा, हमें कोई अलग से एग्जाम नहीं देना, स्पेशली अगर हम मेडिकल फील्ड में जाना चाह रहे हैं तो हमें कोई एक्स्ट्रा एग्जाम नहीं देना पड़ेगा, हम सिर्फ और सिर्फ नीट के थ्रू ही अपीयर होंगे। लेकिन अगर हमें उसकी काउंसलिंग में बैठना है, प्राइवेट इंस्टीट्यूशन में अप्लाई करना है, तो रजिस्ट्रेशन करना जरूरी है। और ऑब्वियसली बात है, हमें एप्लीकेशन फीस भी पे करना है। अब ये डेट्स कब ओपन होने वाली है, तो जो डेट्स ओपन होने वाली हैं यहाँ पे एज पर दी डॉक्यूमेंटेशन, ये स्टार्ट होगी 11 बजे से 12 तारीख को और 15 तारीख तक चलने वाली है डेट। तो आप समझ सकते हो 12, 13, 14, 15, ऑलमोस्ट 4 दिन के लिए ओपन होने वाला है ये पर्टिकुलर एग्जामिनेशन। एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो उन्होंने बोली है वो ये बोली है, under any circumstances dates will not be extended further to apply for CET 2024। तो यार अगर नीट ड्रॉपर हो या फिर नीट फ्रेशर हो, कर्नाटका एक ओपन स्टेट है, उसमें अगर अपीयर होना चाहते हो, प्राइवेट इंस्टीट्यूशन उसके अगर टारगेट कर रहे हो, कर्नाटका सीईटी में रजिस्ट्रेशन नहीं किया, मिस आउट हो गया या कंप्लीट नहीं हुआ था, तो आप 12 तारीख से लेके 15 तारीख तक फिर से अपीयर हो सकते हो और वहां पे सॉरी रजिस्टर कर सकते हो और फिर आप एलिजिबल हो जाओगे कर्नाटका स्टेट काउंसलिंग में, जिसमें आप प्राइवेट इंस्टीट्यूशन में अपीयर होगे। तो यार ये तो एक छोटा सा अपडेट था। एक अपडेट मेरे पास और भी है और वो अपडेट ये है कि हमने अपना Rank vs Score का टूल लॉन्च कर दिया है। ओके, Rank vs Score का टूल लॉन्च कर दिया है। तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम स्टूडेंट्स के साथ ये होती है कि मेरे 450 नंबर आए हैं, मेरे 500 नंबर आए, मेरे 600 नंबर आए, मेरी रैंक क्या है? क्यों? क्योंकि जो कॉलेजेस मिलते हैं वो आपको रैंक पे मिलते हैं, नंबर पे नहीं मिलते हैं। तो काफी सारे स्टूडेंट्स परेशान हो रहे थे, तो हमने ये टूल लॉन्च कर दिया है। तो इसके बेसिस पे अब आप क्या कर सकते हो, जैसे मान लो आपका स्कोर आ रहा है 600, तो आप यहाँ पे आके अपना स्कोर डालोगे 600 और कैलकुलेट करोगे तो हमारा टूल आपको बता देगा कि आपकी रैंक क्या होने वाली है। तो आप देख सकते हो अगर आपका स्कोर 600 है तो आपकी रैंक ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 19,141 से लेके तेईस हज़ार सेवन थर्टी वन तक एवरेज जाने वाली है रैंक। ये अगेन एक एनालिसिस है, प्रिडिक्शन है, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि 100% गारंटीड है, लेकिन हाँ हमारा जो एनालिसिस है 5 साल का उसके बेसिस पे हमने ये बताया है। और अभी भी नीट के रजिस्ट्रेशन चल रहे हैं, आज लास्ट डेट है, हो सकता है एक्सटेंड हो जाएगी, तो इसके बाद हम इसे और फर्दर अपडेट करेंगे। तो यार ये tool total free of cost है, नीचे लिंक में डिस्क्रिप्शन दिया गया है, सॉरी डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, उस पर जाके जाओ, इस लिंक पे जाओ और चेक करो कि आपके जो अभी स्कोर आ रहा है उस पर क्या रैंक बन रही है आपकी और उसके बेसिस पे आप कौन से कॉलेजेस टारगेट कर सकते हो। तो यार इसी के साथ मैं हूं अविनाश, मेरा काम है रास्ता दिखाना, चलना आपका काम है।
I hope you like this video.
For more such videos, keep watching our channel.
And do not forget to like, share and subscribe.